गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज है 8 October 2020 और 8 October को वायुसेना दिवस मनाया जाता है, यानी कि आज 8 October 1932 को वायुसेना की स्थापना हुई थी, इस वजह से 8 October को मनाया जाता है वायुसेना दिवस। तो 8 October से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो प्रत्येक क्वेश्चन के साथ स्टैटिक Gk के इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए जाएंगे। अगर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के सदस्य के रूप में किसे चुना गया है? तो तीन इकोनॉमिस्ट हैं उनको चुना गया है, तीनों को चुना गया है उपयुक्त सभी, यानी डॉक्टर आशिमा गोयल, जयंत आर वर्मा और डॉक्टर अशोक भिड़े। तो इन तीनों को भी आरबीआई की जो मौद्रिक नीति समिति है उसके सदस्य के रूप में चुना गया है। उसके अलावा बात करें जो ये मौद्रिक नीति समिति है, मौद्रिक नीति समिति आरबीआई की, इसमें छह सदस्य होते हैं, जिनमें से तीन सदस्य तो इसमें से तीन सदस्य तो आरबीआई के अधिकारी होते हैं और बाकी तीन सदस्य बाहरी होते हैं जिनको सरकार अपॉइंट करती है। तो ये तीनों अपॉइंट किए हैं अभी केंद्र सरकार ने। डॉक्टर आशिमा गोयल ये मुंबई की हैं, जयंत आर वर्मा ये अहमदाबाद के हैं, उसके अलावा डॉक्टर अशोक भिड़े ये कहाँ के हैं? नई दिल्ली के। और जो एमपीसी होता है यानी मौद्रिक नीति समिति यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, तो इसके जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो आरबीआई के गवर्नर होते हैं यानी शक्तिकांत दास। तो बात करें आरबीआई की स्थापना हुई थी इसकी 1 अप्रैल 1935 को, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में, और इसके गवर्नर गवर्नर हैं वर्तमान में शक्तिकांत दास, ये आरबीआई के 25वें नंबर के गवर्नर हैं। इससे पहले उर्जित आर पटेल थे 24वें नंबर के। तो इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। और उसके अलावा आरबीआई के स्वतंत्र आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन है ये बता देते हैं, सीडी देशमुख, सीडी देशमुख। उसके अलावा पहले ब्रिटिश गवर्नर है ओसबोर्न स्मिथ, ओसबोर्न स्मिथ। और सीडी देशमुख ये भारतीय गवर्नर है आरबीआई के पहले नंबर के, और वर्तमान में शक्तिकांत दास हैं आरबीआई गवर्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसी तरह इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की प्रसिद्ध मशहूर मिर्च डले खुरसीनी को जीआई टैग दिया गया है? तो ये दिया गया है सिक्किम की। तो सिक्किम की है ये डले खुरसेनी, जीआई टैग इसको मिला है। यही है सिक्किम की मिर्च, तो इसका नाम याद रखना है डले, सिक्किम में जाना जाता है इसे डले खुरसीनी। तो ये विश्व की सबसे तीखी मिर्चों में से एक है डले खुरसेनी, इसी को भी जीआई टैग दिया गया है। जीआई टैग यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग, और इसकी मार्केट में चार सौ अस्सी रुपये प्रति केजी के हिसाब से ये बिकती है। तो सिक्किम की लाल चेरी मिर्च जिसे स्थानीय भाषा में कहा जाता है डले खुरसीनी, इसको जीआई टैग दे दिया गया है। अब ये जीआई टैग होता क्या है और ये क्यों दिया जाता है? तो ये जैसे किसी चीज़ पर कोई, जैसे किसी जगह पर कोई चीज़ फेमस है तो उस जगह की पहचान, उस चीज़ को उस जगह की पहचान बनाने के लिए इसे दे दिया जाता है जीआई टैग। जैसे किसी स्थान पर जैसे दार्जिलिंग की चाय फेमस है तो सबसे पहले दार्जिलिंग की चाय को मिला था जीआई टैग। उससे अभी एक गोवा की हरमल मिर्च और खोला मिर्च, इनको भी जीआई टैग मिला था अभी गोवा की। उसके अलावा मोइरा केला, ये कहाँ का है? गोवा का, इसको भी जीआई टैग मिला था। उसके अलावा मणिपुर का चाक हाओ यानी काला चावल, इसको भी जीआई टैग मिला था। गोरखपुर के टेराकोटा को भी जीआई टैग मिला था। अब ये सिक्किम में डले कुर्सेनी, तो सिक्किम में Kanchenjunga national park very important है। और कंचनजंगा ये चोटी भी है भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है भारत की। पहली है केटू गॉडविन ऑस्टिन और दूसरी है सिक्किम में कंचनजंगा चोटी। ये ध्यान रखना है, भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। उसके अलावा बात करें सिक्किम की, ये रहा मैप में सिक्किम। सिक्किम के कैपिटल है गंगटोक, चीफ मिनिस्टर है पी एस तमांग और गवर्नर है यहाँ के गंगा प्रसाद। उसके अलावा जो सिक्किम है, मैप में दिख रहा है सिक्किम, तो सिक्किम की सीमा तीन देशों के साथ लगती है, नेपाल, भूटान और नेपाल, भूटान और चाइना के साथ लगती है सिक्किम की सीमा। तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व कपास दिवस कब मनाए गए हैं? तो ये मनाए गए हैं अभी सात अक्टूबर को। तो सात अक्टूबर को मनाया गया है वर्ल्ड कॉटन डे। तो हर साल मनाया जाता है सात अक्टूबर को। पिछली बार से ही ये शुरू हुआ है, दो हज़ार उन्नीस में पहली बार मनाया गया था विश्व कपास दिवस, वर्ल्ड कॉटन डे। अब ये क्यों मनाया जाता है? तो कपास के फायदे के बारे में बताने के लिए इसे मनाया जाता है हर साल। तो सात अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू तो इसके द्वारा ये मनाया गया था सबसे पहले। तो डब्ल्यू टी ओ इसकी स्थापना हुई थी एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हेडक्वार्टर इसका जिनेवा और इसमें एक सौ चौंसठ देश हैं। और अभी इसके महानिदेशक थे रॉबर्ट अजेवेडो, इन्होंने इस्तीफा दिया था। तो वर्ल्ड कॉटन डे सात अक्टूबर को यह मनाया जाता है, पहली बार ये दो हज़ार उन्नीस में मनाया गया है।
उसके अलावा अक्टूबर के जितने भी दिवस हैं उनको रिवाइज करवाते हैं। एक अक्टूबर को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस और इंटरनेशनल कॉफी डे और वर्ल्ड वेजिटेरियन डे। दो अक्टूबर को मनाया गया है महात्मा गांधी के जन्मदिन को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। चार अक्टूबर को वर्ल्ड एनिमल डे यानी विश्व पशु दिवस और पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस और एक मनाया गया था वर्ल्ड हैबिटेट डे यानी विश्व पर्यावास दिवस। यह अक्टूबर के पहले सोमवार को मनाया जाता है। उसके अलावा सात अक्टूबर को कल मनाया गया अभी विश्व कपास दिवस और आठ अक्टूबर को आज मनाया जाएगा वायु सेना दिवस, भारतीय वायुसेना दिवस। उसके अलावा नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया जाएगा। तो पहले ही बता दिया है ये, जब आएगी नौ अक्टूबर तब बता दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट है, हाल ही में 2020 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो कल बताया था केमिस्ट्री का, सॉरी कल बताया था चिकित्सा का, मेडिसिन का। अब भौतिकी का और केमिस्ट्री का भी दे दिया गया है। कल बताएंगे केमिस्ट्री को क्योंकि कंफ्यूजन हो जाता है एक साथ बता देने पर। तो भौतिकी का मिला है इन तीनों को, रेज, रोजर पेनरोज, रेइनहार्ड गेंजल और एंड्रिया गेज, इन तीनों को भी भौतिकी का नोबेल प्राइज मिला है। तो नाम याद रखना है तीनों का। तो ये रोजर पेनरोज, रेजनियार्ड गेंजल और एंड्रिया गेज, तो इन तीनों को मिला है भौतिकी का नोबेल प्राइज। जो रोजर पेनरोज है, दो भागों में दिया गया है ये नोबेल प्राइज। तो एक भाग तो दिया गया है रोजर पेनरोज, इनको ब्लैक होल की उत्पत्ति सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत का एक मजबूत पूर्वानुमान की खोज के लिए दिया गया है, यानी सीधा सीधा बोल सकते हैं ब्लैक होल की खोज उत्पत्ति के बारे में दिया है इन्होंने सिद्धांत, इसके लिए इनको मिला है। उसके अलावा इन दोनों को संयुक्त रूप से मिलाएं। दूसरा भाग रेइनहार्ड गेंजल और एंड्रिया गेज, जो गैलेक्सी में जो केंद्रीय केंद्र में जो सुपरमैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट हैं, तो हमारी गैलेक्सी के केंद्र में सुपरमैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट इसकी खोज के लिए मिला है इन दोनों को संयुक्त रूप से, रेइनहार्ड गेंजल और एंड्रिया गेज। तो नाम याद रखना है इनका, दो भागों में मिलाएं। उसके अलावा 2019 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला था जेम्स पिबल पिबल्स, माइकल मेयर और डीडीयर क्वेलेज, इन तीनों को मिला था। और नोबेल प्राइज की शुरुआत हुई थी 1901 में, पहली बार दिया गया था। तो ये ध्यान रखना है। तो और कल बताया था अभी चिकित्सा का, चिकित्सा का भी रिवाइज करवा देते हैं। 2020 का तीन व्यक्तियों को मिला है चिकित्सा का, तो हार्वे ऑल्टर, उसके अलावा चार्ल्स राइस और उसके अलावा माइकल ह्यूटन। तो ये भौतिकी का मिला है, कल बता दिया जाएगा रसायन का भी, केमिस्ट्री का भी। अल्फ्रेड नोबेल, जिन्होंने डायनामाइट की खोज की थी, उनकी याद में दिया जाता है अल्फ्रेड नोबेल की में। स्वीडिश स्वीडिश के स्वीडन कहते हैं अल्फ्रेड नोबेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स द्वारा जारी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले अभिनेता की सूची में कौन शीर्ष पर रहे हैं? तो ये रही है अमेरिका की सोफिया वेरगार।
यही है अमेरिका की सोफिया वेरगार। तो नाम याद रखना है इनका, ऑप्शन सी करेक्ट है। तो ये अमेरिका की है और ये भी फोर्ब्स द्वारा सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में शीर्ष पर रही है और इसमें सेकंड पे रही है एंजेलिना जोली। और ध्यान रखना है इस लिस्ट में भारत के कोई भी भारतीय अभिनेता इसमें शामिल नहीं है इस लिस्ट में। तो सोफिया वेरगार, यहाँ पे वेरगार है ये, सोफिया वेरगार ये 315 करोड़ की कमाई के साथ शीर्ष पर रही है। तो फोर्ब्स ने ये जारी की है, यही है सोफिया वेरगार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो यानी BCAS, bureau of civil aviation security, इसके महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है अभी M A Ganapati. Option C correct है, यही है एम ए गणपति। और इन्हीं को ये भी bureau of civil aviation security BCAS यानी नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो, इसके महानिदेशक नियुक्त किया है एम ए गणपति को। अभी तक कौन थी? उषा पड़े, और ये भी दो तीन महीने, एक दो महीने ही हुए हैं इसको, उषा पड़े को। ये नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो, इसकी पहली महिला महानिदेशक बनी थी उषा पाड़े। अब इनका स्थान लेंगे एम ए गणपति, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो इसके महानिदेशक बनेंगे। उसके अलावा बात करें नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो यानी bureau of civil aviation security, स्थापना हुई थी इसकी 1978 में, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और बात करें नागरिक उड्डयन मंत्री तो ये हैं हरदीप सिंह पुरी, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में have pure naturally yours पहल किस राज्य सरकार ने शुरू किए हैं? तो ये किए उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। तो उत्तराखंड गवर्नमेंट ने भी have pure naturally yours पहल शुरू की है। तो इसमें क्या होगा, तो महिला किसानों की मदद के लिए ये और उनको सशक्त और आत्मनिर्भर बनाने के लिए है ये have pure naturally yours. तो ये किए उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। इससे पहले एक ऐसी थी प्योर फॉर श्योर, ये अभियान शुरू किया था राजस्थान गवर्नमेंट ने, ध्यान रखना है इसका। तो महिला किसानों की मदद करने के लिए ये have pure naturally yours अब पहले उत्तराखंड गवर्नमेंट की बात करें उत्तराखंड की, तो ये रहा मैप में उत्तराखंड, कैपिटल है इसकी देहरादून और अभी इसकी समर कैपिटल बनी थी गैरसैंण। उत्तराखंड का जो चमोली जिला है उसकी तहसील है गैरसैंण। चीफ मिनिस्टर यहाँ की त्रिवेंद्र सिंह रावत और गवर्नर है बेबी रानी मौर्य। उसके अलावा यहाँ के चीफ जस्टिस है रमेश रंगनाथन। उसके अलावा भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र खोला गया था अभी नीदरलैंड की मदद से उत्तराखंड में। उसके अलावा भारत का पहला लाइकेन पार्क सिटी वन भी यहीं हुआ था अभी। दृष्टि पोर्टल, संपर्क दीदी मोबाइल ऐप, उसके अलावा ई ग्रंथालय और बेरोजगार युवाओं के लिए होप पोर्टल भी लॉन्च किया था उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। Hope helping out people everywhere, ये फुल फॉर्म थी होप की।
बात करें उत्तराखंड की तो गंगोत्री नेशनल पार्क है उत्तराखंड में, राजाजी नेशनल पार्क और जिम कार्बेट, इसका पुराना नाम है हेली नेशनल पार्क। तो भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ये उत्तराखंड में है। तो 1935 में इसकी स्थापना हुई थी जिम कार्बेट नेशनल पार्क, और इसके बीचों बीच एक नदी बहती है रामगंगा नदी। तो ऑप्शन बी करेक्ट है उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के सबसे तेज computer Param Siddhi AI, AI means artificial intelligence, कौन विकसित करेगा? तो ये करेगा C D A C. Option B correct है, centre for development and advanced computing. तो ये भारत का सबसे तेज कंप्यूटर है परम सिद्धि एआई, इसको विकसित करेगा। बात करें C D A C, full form तो यही है centre for development of advanced computing. स्थापना इसकी उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है पुणे में, और इसके महानिदेशक है हेमंत दरबारे। उन्नीस सौ अट्ठासी में बता दें तो N H A I national highway authority of India, इसकी भी स्थापना हुई थी। उसके अलावा ये निर्माण क्षेत्र में पूरी तरह से डिजिटल बनने वाला पहला निर्माण संगठन भी बनाए एन एच ए आई। उसके अलावा वन संरक्षण नीति में संशोधन किया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में, उन्नीस सौ बावन में बनी थी वन संरक्षण नीति और उसका संशोधन हुआ था उन्नीस सौ अट्ठासी में। ये भी याद रखना है, थोड़ा जी जियोग्राफी से रिलेटेड ये क्वेश्चन था। हाल ही में क्वाड देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो ये जापान के कैपिटल टोक्यो में अभी क्वाड देशों के विदेश मंत्रियों की ये बैठक हुई है। और भारत के जो विदेश मंत्री हैं यही है सुब्रमण्यम जयशंकर, तो इन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। क्वाड देश, क्वाड कंट्रीज कौन कौन सी हैं? तो चार देश हैं क्वाड देश, कौन कौन से हैं? भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया। तो चारों का नाम याद रखना है क्वाड देश। तो भारत के विदेश मंत्री हैं वर्तमान में सुब्रमण्यम जयशंकर। उसके अलावा अमेरिका के विदेश मंत्री हैं माइक पोम्पियो। तो इन्होंने टोक्यो में आयोजित इस बैठक में भाग लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर नजीब तारकई का निधन हुआ है? तो ये अफगानिस्तान के पूर्व क्रिकेटर हैं नजीब तारकई, यही है नजीब तारकई, अफगानिस्तान के क्रिकेटर हैं, तो इनका भी निधन हुआ है। और इन्होंने एकमात्र ओडीआई इंटरनेशनल मैच खेला था 2017 में, नजीब तारकई। उसके अलावा 2014 में टी ट्वेंटी विश्व कप में इन्होंने डेब्यू किया था। उसके अलावा अभी विशाल आनंद, ये बॉलीवुड अभिनेता हैं विशाल आनंद, इनका भी अभी निधन हो गया है और इनका असली नाम था भीष्म कोहली। तो यही है विशाल आनंद, दोनों एक ही इमेज।
उसके अलावा उन्नीस सौ छिहत्तर में इनकी मूवी आई थी चलते चलते, इस मूवी के लिए फेमस है विशाल आनंद। अब लास्ट क्वेश्चन का, उसके अलावा बात करें अफगानिस्तान की, ये रहा मैप में अफगानिस्तान। अफगानिस्तान की कैपिटल है काबुल, करेंसी है यहाँ की अफगान अफगानी और यहाँ के राष्ट्रपति हैं अब अशरफ गनी। उसके अलावा अफगानिस्तान और भारत के बीच में एक लाइन है, उसको बोलते हैं डूरंड लाइन। इसकी लंबाई है 106 किलोमीटर, यानी सबसे कम सीमा लगती है भारत की अफगानिस्तान के साथ, और सबसे ज़्यादा स्थलीय सीमा लगती है, कुल स्थलीय सीमा है भारत की 15,200 किलोमीटर, जिसमें सबसे ज़्यादा लगती है बांग्लादेश के साथ चार हज़ार छियानवे पॉइंट छः किलोमीटर। उसके बाद चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की लगती है चाइना के साथ और तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर ये लगती है पाकिस्तान के साथ, ये ध्यान रखना है। तो अफगानिस्तान के क्रिकेटर थे नजीब तारकई, उसके अलावा विशाल आनंद बॉलीवुड अभिनेता, इनका निधन हो गए हैं। लास्ट वीडियो क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व शिक्षक दिवस कब मनाए गए हैं? तो ये मनाया गया था अभी पाँच अक्टूबर को, ऑप्शन बी करेक्ट है। उसके अलावा वर्ल्ड हैबिटेट डे भी था पाँच अक्टूबर को। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में बापू द अनफॉरगेटेबल बुक का विमोचन किसने किया है? तो इसका करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपने लास्ट वीडियो देखा होगा तो इसका आंसर आपको पता होगा, तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर बताएं। अगर किसी भी क्वेश्चन से कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं अपनी प्रॉब्लम। इन व्हाट्सअप नंबर के थ्रू आप शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि सारे वीडियो आप तक पहुंच सकें Daily Current Affairs के। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, तो इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। This channel always with you. Thanks for watching this video. Thanks all friends.